तो दर्शकों, दिसंबर का महीना जल्दी शुरू होने जा रहा है और हम इस इसमें प्रवेश भी करेंगे और ये हम ज़रूर जानना चाहेंगे कि ये मास हमारे लिए कैसे जाएगा, जो भी ग्रह गोचर की स्थिति बनेगी उसका क्या परिणाम हमारे जीवन में देखने को मिलेगा, तो हम इसकी चर्चा करेंगे हमारे आज की मासिक राशि वाले देश की श्रृंखला में। हरे कृष्ण दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं ज्योतिष आचार्य पूजा। तो मासिक राशि फल देश की श्रृंखला में हमने अब तक आपको पांच राशियों के बारे में बता चुके हैं और जैसे मैं बताती हूँ कि अगर आपको मिस हो गया तो प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे हमारी छठी राशि कन्या राशि के बारे में, यानी कन्या राशि के जातकों के लिए दिसंबर का महीना कैसा रहेगा, तो आपके स्वास्थ्य में किस प्रकार का उतार चढ़ाव से आपको गुजरना पड़ सकता है, ये हमें समझना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा आपकी शिक्षा, करियर के लिए कैसा रहेगा दिसंबर का महीना, किस प्रकार के अपॉर्चुनिटी या अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं, कुछ यही हम समझेंगे। आपके कार्यक्षेत्र का माहौल, यानी जो पहले से नौकरी पेशा लोग हैं उनके लिए कैसा रहेगा दिसंबर का महीना, व्यवसाय बिजनेस के लिए किस प्रकार के उतार चढ़ाव से गुजरना पड़ सकता है उसे हम समझेंगे पूरे निरीक्षण के साथ। इसके अलावा आपके लव रिलेशनशिप यानी प्रेम संबंध के लिए कैसा रहेगा दिसंबर का महीना, कुछ पहले से सुधार देखने को मिलेगा या नहीं। इसके अलावा वही दंपत्ति के लिए कैसा रहेगा, क्या पहले से आपको राहत देखने को मिलेगी, संतान प्राप्ति का क्या सहयोग बनेगा, इसे हम समझेंगे साथ ही कुछ उपायों के साथ जो कि ज्योतिष प्रमाणिक है। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। तो दर्शकों, कन्या राशि के जातक अपनी लगन के अनुसार और जन्म राशि के अनुसार देख सकते हैं जो ग्रह गोचर की स्थिति बनने जा रही है वो इस प्रकार है। तो देखिए, जो लग्नेश बुध है आपके तृतीय भाव में वृश्चिक राशि में सूर्य और चंद्रमा के साथ गोचर कर रहे हैं, इससे शुरुआत करें। यहाँ पे लग्नेश आपकी वक्री अवस्था में है। इसके अलावा केतु आपके लगन में ही गोचर कर रहे हैं, सप्तम भाव में राहु गोचर कर रहे हैं मीन राशि में, शुक्र आपके चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं धनु राशि में, शनि आपके छठे भाव में गोचर करें कुंभ राशि में। इसके अलावा मंगल आपके एकादश भाव में गोचर कर रहे हैं कर्क राशि में, यहाँ पे मंगल जो है नीच अवस्था में। बृहस्पति आपके नवम भाव भाग्य स्थान पे गोचर कर रहे हैं वृषभ राशि में, तो यहाँ पे भी बृहस्पति जो है वक्री अवस्था में है। तो आप इसमें कुछ परिवर्तन भी देखेंगे, जैसे कि शुक्र जो है दो दिसंबर को मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे, यानी पंचम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। मंगल आपके सात दिसंबर को वक्री अवस्था में आ जाएंगे, एकादश भाव में रहते हुए वक्री अवस्था में आ जाएंगे। तो यहाँ पे तो मंगल और शुक्र की जो एक सप्तम योग बनेगा, यानी कि दूसरे के वन सेवन एक्सेस में रहेंगे। इसके अलावा सूर्य जो है तेरह दिसंबर को राशि परिवर्तन करके धनु राशि आपके चतुर्थ भाव में प्रवेश कर जाएंगे। बुध जो है सोलह दिसंबर को मार्गी हो जाएंगे, क्योंकि अभी तक वक्री अवस्था में चल रहे थे। इसके अलावा शुक्र जो है तेईस दिसंबर को पुनः राशि परिवर्तन करेंगे और कुंभ राशि में यानी आपके छठे भाव में प्रवेश कर जाएंगे। यहाँ पे जो शुक्र है वो शनि के साथ युति बनाएंगे। तो ये कुछ परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। अब इसका क्या परिणाम आपको देखने को मिलेगा उसे हम समझेंगे, लेकिन शुरुआत करने से पहले दर्शकों मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूंगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें। इसके अलावा आप हमारे चैनल को लाइक और शेयर जरूर करें। तो देखिए, अगर स्वास्थ्य की हम बात करें तो शनि जो है छठे भाव के स्वामी हैं।
अब यहाँ पे पचपन पंचम भाव के भी स्वामी है, तो पंचम भाव जो आपके पाचन से रिलेटेड है तो उसमें कुछ ना कुछ आपका गतिरोध देखने को मिल सकता है। अब शनि जो है जो वात को भी बढ़ाते हैं, शनि जो है वायु प्रधान जो है ग्रह है, तो वात को भी अधिकता आपको देखने को मिल सकती है, तो खान पान को आप उचित रखें। हालांकि जो शनि है वो आपकी वक्री अवस्था से बाहर है, तो पहले से कुछ राहत जरूर आपको देखने को मिल सकती है, पर जोड़ों की समस्या या पैरों की समस्या, पैरों में दर्द की समस्या जरूर देखी जा सकती है। कोई ज्वाइंट पेन की समस्या है तो उसमें भी कुछ आप बढ़ोतरी देख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो केतु और जो राहु आपके लगन और सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं, तो ये कुछ ना कुछ स्थिति को आपको थोड़ा सा विपरीत कर सकते हैं। देखिए केतु आपके लगन में बैठ के कहीं ना कहीं आपकी सोच को प्रभावित करते हैं, आपके व्यवहार को प्रभावित करते हैं, क्योंकि केतु आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी को जो है कंट्रोल करते हैं। राहु की दृष्टि केतु पर पड़ने की वजह से एक, एक प्रकार का जो कह सकते हैं कि रस्साकशी आपकी सोच में, आपके एक्शन में, आपके कर्म में देखा जा सकता है, जहाँ पे कहीं ना कहीं कंफ्यूजन की स्थिति बनी रह सकती है, दुविधा की स्थिति बनी रह सकती है, और इसकी वजह से भी आप अपने आसपास के लोगों के साथ कटा कटा महसूस कर सकते हैं। तो ये कुछ आपको उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो खान पान के लिए आपको उचित इसलिए मैंने कहा है क्योंकि इसकी वजह से आपको कुछ ना कुछ समस्या का सामना करना पड़ सकता है जो आपके पाचन से रिलेटेड हो सकती है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो पूरे दिसंबर का महीना आपके स्वास्थ्य की दृष्टि से सामान्य ही रहने वाला है। कुछ खास परिवर्तन, कुछ खास गंभीर समस्या आपको देखने को नहीं मिल पाएगी। हालांकि जब आपके जो लग्नेश है वक्री अवस्था में उसे बाहर निकलेंगे तो वहां पे भी आप कुछ रिलीफ या राहत आपको जरूर देखने को मिलेगी। पर केतु राहु का उपाय आपको जरूर करना चाहिए क्योंकि आपके लग्न और सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं, तो ये आपके जीवन को काफी हद तक प्रभावित भी कर रहे हैं। अब हम बात करेंगे आपकी शिक्षा और करियर की। तो देखिए शिक्षा करियर की यदि हम बात करें तो पंचमेश शनि जो है छठे भाव में गोचर कर रहे हैं और यहाँ पे शनि जो है आप मार्गी हो गए हैं, तो आप पहले से ज़्यादा गति आप अपनी शिक्षा में आपको देखने को मिल सकती है। कंपटीशन में आप ईमानदारी से प्रयास करेंगे तो सफलता आपको ज़रूर मिलेगी, क्योंकि शनि देखिए जिसके भी कारक ग्रह क्यों ना हो, कहीं पे भी क्यों ना बैठ जाए, पर शनि उसका परिणाम तभी देंगे जब आप उसके संदर्भ में मेहनत करेंगे, आप उसके संदर्भ में ईमानदारी बरतेंगे, गंभीरता बरतेंगे, संघर्ष के देखेंगे, तब आपको उसका परिणाम देखने को मिलता है। तो ईमानदारी से आप प्रयास करें, आपको जरूर सफलता मिलेगी। इसके अलावा अगर हम बात करें कैंपस प्लेसमेंट की तो अच्छी सफलता आप देख सकते हैं शुरुआत में भी, और अगर हम बात करें मध्य दिसंबर के बाद का समय और भी बेहतर रहेगा क्योंकि सूर्य आपके चतुर्भाव में प्रवेश कर जाएंगे। हालांकि सूर्य यहाँ पे जो है बलहीन रहेंगे, दृग बलि में जो है सूर्य यहाँ पे कमजोर रहेंगे, पर क्योंकि आपके चतुर्भाव के स्वामी बृहस्पति आपके नवम भाव भाग्य स्थान में बैठे तो भाग्य का सपोर्ट तो मिलेगा, पर मेहनत अधिक करनी पड़ सकती है। एक फोकस बनाकर आप चलें क्योंकि बृहस्पति अभी वक्री अवस्था में, तो कह सकते हैं प्रयास आपको अधिक करने पड़ सकते हैं, या ये भी संभव है कि आपको बार बार प्रयास करना पड़ जाए। इसके अलावा अगर आप करियर की शुरुआत करने जा रहे हैं, कुछ इंटर्नशिप का ऑफर मिला है या नई जॉब का ऑफर मिला है, तो उसमें आप कुछ कह सकते हैं कि अपनी कम्युनिकेशंस को बहुत ज़्यादा क्लियर करके चलें, थोड़ा उसमें इंप्रूव करके चलें, उसमें थोड़ा सा आपको काम करना पड़ सकता है। पर आपके जैसे ही लग्नेश माफ कीजिएगा, हाँ जी, अब जिसके लग्नेश आपकी जो है जैसे ही वक्री अवस्था से बाहर आएंगे तो आप देखेंगे कि आपकी जो भी कम्युनिकेशन में जो भी प्रॉब्लम थी उसमें धीरे धीरे कमी आती जा रही है। साथ ही आपके जो बुध है आपके तृतीय भाव में गोचर करें, यहाँ पे जो बुध है इसके कारक भाव हैं, तो आपकी जो बातचीत का जो जरिया है, जो कम्युनिकेशन है, उसमें अच्छी खासी इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिल सकती है। आप इसी आधार पे अगर आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो उसमें भी अच्छी खासी सफलता आपको देखने को मिल सकती है। तो कुल मिला के कहें तो मध्य दिसंबर का बाद का जो समय आपके लिए काफ़ी बढ़िया और फेवरेबल रह सकता है, पर आपको अपने भीतर एक प्रकार की अपनी क्षमता दिखाने के लिए आपको पहले से रेडी रहना होगा, फोकस बना के चलना होगा, इसका मौका आपको जरूर मिलेगा। हालांकि आपके जो सीनियर्स है, बॉस की तरफ से कुछ मिला जुला रिस्पॉन्स या कुछ आपको सहयोगिता देखने को मिल सकती है, कुछ खास सपोर्ट देखने को नहीं मिल पाएगा, पर आप अपने में स्वयं में इतना सक्षम बने कि आपको किसी की सपोर्ट की आवश्यकता ना पड़े तो यही बेहतर रहेगा। लेकिन फिर भी आप जो है धैर्य से काम लें और एक प्रकार से फोकस बना के चलें। लेकिन आपके शिक्षा करियर के लिए काफ़ी बढ़िया रहने वाला है मध्य दिसंबर के बाद का समय। अब जो पहले से नौकरी पेशा लोग हैं उनके लिए कैसा रहेगा जो कार्य क्षेत्र का माहौल है? देखिए, जो दशमेश की अगर हम बात करें तो लग्नेश भी हैं, तो आपके तृतीय भाव में गोचर करें, वक्री अवस्था में है, तो आप कुछ डील प्राप्त करने के लिए प्रयास करें, स्थान से बाहर किसी यात्रा में तो कुछ संघर्ष की स्थिति देखी जा सकती है जो कि 16 दिसंबर के बाद दूर होती नजर आ रही है। तो ऐसे में इसके बाद ही अगर आप कुछ कॉन्ट्रैक्ट के लिए प्रयास करें या कुछ डील साइन करने के लिए प्रयास करें या कुछ अपने प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने के लिए प्रयास करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ज़्यादा आपको सफलता तभी आपको देखने को मिलेगी। वक्री अवस्था में रहने से, खासकर बुध वक्री अवस्था में रहने से कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन में कमी के चलते कुछ आप किसी गलत डील में भी फंस सकते हैं या किसी गलत प्रोजेक्ट में भी फंस सकते हैं। तो इस बारे में आपको अच्छे से सोच विचार करना है, थोड़ा समय अपना लेकर अपना उसके बारे में अच्छे से निरीक्षण करें, उसका अच्छे से एनालाइज करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब जॉब में प्रमोशन के लिए, ग्रोथ के लिए प्रयास करें तो कहीं ना कहीं एकादश के स्वामी, एकादश भाव में जो मंगल है वो नीचे अवस्था में है, उसके बाद वक्री अवस्था में आएंगे 7 दिसंबर को। तो ये आप कह सकते हैं कि उसमें कुछ विलंब आपको देखने को मिल सकता है। उससे पहले अगर प्रयास करें तो ये मामला आगे के लिए टलता नजर आ सकता है और बाद में भी टलता नजर आएगा और इसके लिए आपके जो प्रयास होंगे वो काफी नहीं हो पाएंगे। हालांकि शुक्र आपके पंचम भाव में जब आएंगे, दृष्टि इनके पर पड़ेगी मंगल की और मंगल की दृष्टि शुक्र पर पड़ेगी, तो कुछ आप आपकी क्रिएटिविटी में सुधार देखने को मिल सकता है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल में सुधार देखने को मिल सकता है, आपकी आइडियाज, आपकी प्लानिंग्स में भी अच्छे खासे सुधार देखने को मिल सकता है। ये कह सकते हैं कि उसी के आधार पर आप कुछ अच्छे प्रोजेक्ट प्राप्त कर सकते हैं, कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको मिल सकती है, पर लाभ के लिए आपको लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। कुछ मिलेगा भी तो वो आपकी अपेक्षा के अनुसार नहीं होगा, आपकी अपेक्षा बहुत ज्यादा हाई रह सकती है और कहीं ना कहीं जो छोटे मोटे जो आपको लाभ या प्रमोशन या ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा उससे में आपको संतुष्ट रहना पड़ सकता है। इसके अलावा अगर आप नई जॉब के लिए प्रयास कर रहे हैं तो आप आपके प्रयास में जरूर सफल होंगे। व्यवसाय बिजनेस के लिए कैसा रहेगा? देखिए, आपकी जो सप्तम भाव में जो है राहु गोचर कर रहे हैं, सप्तमेश बृहस्पति नवम भाव में गोचर कर रहे हैं। देखिए, स्थिति ठीक है, कुछ आपके फेवर में बन रही है, तो राहु आपको आपकी सोच को प्रभावित कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप तुरंत त्वरित निर्णय ले सकते हैं। कुछ जल्दबाजी की वजह से भी कुछ आप नुकसान उठा सकते हैं। राहु आपको वो दिखा सकता है जो वास्तविक स्थिति में ऐसा नहीं है, तो आपको कहीं ना कहीं वास्तविक स्थिति को अच्छे से परखना बहुत जरूरी है। इसके अलावा भाग्य का सपोर्ट इसलिए आप उसमें कमी आपको देखने को मिलेगी क्योंकि यहाँ पे जो बृहस्पति है वक्री अवस्था में है, और जो भाग्येश के स्वामी हैं वो शुक्र आपके पंचम भाव में गोचर करेंगे अपनी मित्र राशि में। तो आप कह सकते हैं कि शुरुआत आपके लिए काफी बढ़िया रह सकती है। पर क्योंकि अभी ये बृहस्पति जो आपके सप्तमेश के सप्तमेश है, सप्तम भाव के स्वामी है, तो उसके कारण कुछ संघर्ष की स्थिति इसलिए देखने को मिल सकती है कि बृहस्पति यहाँ पे वक्री अवस्था में है। पर आप ये मान के चलिए सफलता आपको जरूर मिलेगी, आपको एक विस्तार, एक ठहराव, ये स्टेबिलिटी आपको अपने कर, अपने व्यवसाय को लेकर देखने को मिल सकता है। विस्तार के आधार पर आप किसी नए क्षेत्र में या किसी अन्य क्षेत्र में भी आप निवेश कर सकते हैं या अपना जो है भाग्य आजमा सकते हैं। रियल एस्टेट में की अगर हम बात करें तो उसमें भी आपको एक ठहराव देखने को मिलेगा, पर एक कह सकते हैं कि काफ़ी प्रयास करने के बाद या कुछ समस्याएं या अवरोध को पार करने के बाद कुछ अच्छी ग्रोथ आपको जरूर देखने को मिलेगी। शेयर मार्केट में भी काफी अच्छा उछाल आपको देखने को मिल सकता है, निवेश के नए अवसर आपको मिलेंगे, साथ ही परिणाम आपके आशानुकूल देखने को मिल सकता है। फाइनेंशियल सेक्टर में कुछ आपको फ्लक्चुएशन या उतार चढ़ाव से गुजरना पड़ सकता है, फाइनेंस की दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, जिसकी वजह से कुछ निवेश आगे के लिए टल सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं मंगल आपके यहाँ पे बैठ के काम खराब कर सकते हैं। खासकर जब मंगल वक्री अवस्था में आएंगे तो कहीं ना कहीं किसी गलतफहमी के चलते या आधे अधूरे नॉलेज की वजह से जो फाइनेंस की जो कमी है वो और आगे के लिए खिसक सकती है। इसके अलावा अगर हम बात करें आपके प्रेम संबंध या लव रिलेशनशिप की, तो कैसा रहेगा दिसंबर का महीना। पंचम भाव के जो स्वामी है शनि आपके जो छठे भाव में गोचर करें और पहले से बेहतर स्थिति इसलिए भी आपको देखने को मिल सकती है, शनि आप मार्गी हो गए हैं, पर क्योंकि शनि आपके छठे भाव में भी गोचर करें तो स्थिति आप ये मत कहिए कि पूरी हंड्रेड परसेंट आपके फेवर में रहेगी। देखिए बातचीत होती रहेगी, बातचीत की शुरुआत हो सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं तनाव झगड़ा भी देखा जा सकता है। ये झगड़ा ना भी हो तो भी ए, कह सकते हैं कि एक प्रकार का खिंचाव या तनातनी जरूर देखी जा सकती है। अब यहाँ पे जो शनि आपके जो ऊर्जा को ठंडा कर रहे हैं, एक तो नीच के मंगल की दृष्टि आपके पंचम भाव में पड़ी, बाद में मंगल वक्री अवस्था में आने की वजह से भी कुछ इस प्रकार की स्थिति देख सकते हैं जहाँ पे आप लोगों के बीच की ऊर्जा जो है वो कहीं स्टक महसूस हो सकती है, जहाँ पे आप कहीं खुद को अटका हुआ महसूस कर सकते हैं। संबंध में बात आगे बढ़ाना चाह रहे हैं पर कहीं ना कहीं से कुछ कमी आपको देखने को मिल सकती है, खासकर पार्टनर की तरफ से कुछ सहयोग की कमी या कॉपरेशन की कमी देखी जा सकती है। हालांकि शुक्र जब यहाँ पे पंचम भाव में आएंगे तो कुछ गति आपको जरूर देखने को मिल सकती है, लेकिन ये टेम्परेरी रहेगा क्योंकि शुक्र जल्दी ही आपके छठे भाव में तेईस दिसंबर को प्रवेश कर जाएंगे। तो यहाँ पे भी बैठकर शुक्र आपके रिलेशनशिप को काफी हद तक प्रभावित कर सकते हैं, विपरीत प्रभाव कर सक, प्रभाव डाल सकते हैं। आप लोगों के बीच में कोई बात या कुछ संघर्ष की स्थिति लंबी खिंच सकती है और जिसकी वजह से भी आप लोगों के बीच में जो प्रेम संबंध है उसमें उसकी जो गति है उसमें कमी देखी जा सकती है, उसकी ग्रोथ में कमी देखी जा सकती है। और ये भी संभव है कि आप एक दूसरे का जो है विश्वास भी ना करें, कुछ विश्वास की या कह सकते हैं कि तारतम्यता की कमी देखी जा सकती है, एक बेहतर तालमेल की कमी देखी जा सकती है। तो कुछ संघर्ष की स्थिति जरूर देखी जा सकती है, एक चैलेंज आपको अपने रिलेशनशिप में देखने को मिल सकता है। विवाह की चर्चा करना चाह रही हैं तो आप सहज भाव में नहीं रहेंगे। जहां आप विवाह की चर्चा करना चाह रहे हैं वहां से कुछ परिणाम देखने को नहीं मिल पाएगा, जहां से हम नहीं करना चाह रहे तो वहां की से बात आगे बनती नजर आएगी। तो कहीं ना कहीं एक, एक दुविधा है, एक स्टक की स्थिति आपको, एक स्टकनेस की स्थिति आपको देखने को मिल सकती है। अब हम बात करेंगे वैवाहिक जी, जीवन के लिए कैसा रहेगा दिसंबर का महीना। सप्तम भाव में राहु गोचर करें, आपके जो जीवन साथी उनकी अपेक्षाएं आपके प्रति बहुत ज़्यादा रह सकती है, जो कि एक सामान्य से काफ़ी डिफरेंट रह सकती है, भिन्न रह सकती है, जो आपकी समझ से परे रह सकता है। केतु आपके लगन में बैठ के आपको आपके संबंध के प्रति उच्चाट, मन उच्चाट कर रहा है, विच्छेदन डाल रहा डाल रहा है या डिटैचमेंट की स्थिति में लेकर आ रहा है। तो आप अपनी तरफ से जो भी प्रयास करें उसको कोई परिणाम आपको देखने को ना मिलने की वजह से भी ये उच्चाटन या मन जो आपका जो डिटैचमेंट या खिन्न हो जाता है वो भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि केतु कभी कभी बहुत तीव्र इच्छा देते हैं, उसके बाद बिल्कुल ही डाउन कर देते हैं। तो एक प्रकार से कह सकते हैं केतु का जो परिणाम होता है बहुत ही क्विक होता है, बहुत जल्दबाजी में होता है और बहुत जल्दी उसके परिणाम आपको देखने को मिलता है। खासकर यदि आप अपनी लाइफ में केतु की दशा या अंतर्दशा से गुजर रहे हैं तो ऐसे में आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। केतु आपके मस्तिष्क में कहीं ना कहीं दुविधा उत्पन्न करता है, इंस्टेबिलिटी रहता है, जिसकी वजह से आप निर्णय नहीं ले पाते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें आपके संतान प्राप्ति के योग की, तो उसमें कुछ स्थिति बेहतर तो बनी है, लेकिन फिर भी आपको कुछ मेडिकल ट्रीटमेंट का सहारा लेना पड़ सकता है। इसके अलावा संतान से भी कुछ मिला जुला रिस्पॉन्स आपको देखने को मिल सकता है। संतान के जीवन में वो इस संघर्ष की स्थिति थोड़ी सी लंबी खिंच सकती है। उपाय क्या करें, आपको शनि का उपाय तो जरूर करना चाहिए, क्योंकि पंचमेश भी छठे भाव के स्वामी हैं। तो यहाँ पे बैठकर शनि आपके जो सोच समझ के जो निर्णय उसको प्रभावित कर सकते हैं, आपकी पढ़ाई को, साथ ही आपके रिलेशनशिप को भी प्रभावित कर सकते हैं। तो शनि के लिए आप शनि संबंधी वस्तु का आप प्रत्येक शनिवार को दान कर सकते हैं या सिंपली आप सुंदरकांड का पाठ कर सकते हैं। तो ये आपके मंगल को भी कंट्रोल करेगा और उसके नेगेटिव ऊर्जा को, नेगेटिव सोच को, आपकी जो भी बनी हुई है उसको भी कंट्रोल करेगा। और इसकी वजह से आपके आपकी जो रिलेशनशिप प्रभावित हो रहे हैं, खासकर आपके छोटे भाई बहन के साथ जो रिलेशनशिप है या बड़े भाई बहन के साथ जो रिलेशनशिप वो प्रभावित हो रहे हैं, तो उसमें भी कमी आपको देखने को मिलेगी। तो प्रत्येक शनिवार को आप सुंदरकांड का पाठ अवश्य करें या हो सके तो आप गाय की सेवा करें। मंगलवार को आप उनको मीठी रोटी खिला सकते हैं या शनिवार को खिला सकते हैं। इसके अलावा केतु और राहु का भी उपाय कर सकते हैं। यदि आपके कुंडली के हिसाब से इसकी दशा चल रही है तो कहीं ना कहीं इसकी वजह से भी काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि आपके सेंट्रल पोजीशन में है, आपके केंद्र भाव में ये गोचर कर रहे हैं, लगन और सप्तम भाव में, तो इनको भी एनर्जी कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। तो केतु के लिए आप गणपति जी का जाप कर सकते हैं, गली के कुत्ते को भोजन खिला सकते हैं, राहु के लिए आप चिड़ियों को दाना खिला सकते हैं। इसके अलावा आप अपने बुध को, जो आपके लग्नेश उसको भी मजबूती प्रदान कर सकते हैं, तो उसके लिए भी वही बात है, श्री गणेशाय नमः का जाप करें, सबके लिए बहुत ही आसान उपाय है और उनको आप इक्कीस दुर्वा घास भी अर्पित कर सकते हैं और गाय को हरा चारा प्रत्येक बुधवार को जरूर खिलाएं, ये आपके लग्नेश को मजबूत लग्नेश को मजबूती प्रदान करेगा। दर्शकों, ये उपाय बहुत ही आसान है, आप आराम से कर सकते हैं और अपनी सामर्थ्य अनुसार कर सकते हैं। साथ ही यदि आपको कोई प्रश्न, सजेशन या क्वेरी है, आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर डालें। हरे कृष्णा।